नमस्कार आप देख रहे हैं JJN News और मैं हूँ आपके साथ निधेविश्ट हाइकोट ने पंतनगर में नैशनल हाइवे नगला और पंतनगर युनिवसिटी की जमीन पर अतिक्रमण करने के खिलाव दायर जनहित याचिका पर सुनवाई की कोट ने अतिक्रमण कारियों को फिलाल कोई राहत नहीं देते हुए जिला अधिकारी उधम सिंग नगर से इस मामले में प्रभावी कारवाई कर लिकित रिपोर्ट पेश करने के निर्देश दिये हैं अगली सुनवाई 14 जुलाई को होगी अधालत उसे दिन अतिक्रमण कारियों के प्रत्यावेदन पर भी सुनवाई करेगी मगलवार को मुख्य नियाईधीश आरिश चाहान वे नियाई मूर्ती आलोक कुमार वर्मा की खंड़ पीट में पंतनगर निवासी अजेक कुमार की जनित याचिका पर सुनवाई हुई याचिका में कहा कि जिरा उधम सिंग नगर के पंतनगर नगला नैशनल हाईवे और पंतनगर युनिवरसिटी की सरकारी भूमी पर पिछले कई सालों से अतिक्रमण कर अवैद रूप से निर्माण किया गया है जिस से नैशनल हाईवे की सडक संक्री हो गई और सडक दुरगटनाओं की संभावना बनी हुई है पिछले कुछ सालों में सार्वजनिक संपत्ती पर बड़े पैमाने पर अतिक्रमण हो गया है याचिका करता का ये भी कहना है कि नैशनल हाईवे और पंत नगर यूनिवरसिटी की भूमी में अतिक्रमण कारियों के खिलाफ कड़ी कारवाई कर उन्हें हटाया जाए तो फिलाल आज की इस खबर में बस इतना ही बने रहिए जे जे नीउस के साथ नमस्कार